नमस्कार, News11 देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ अभिषेक भारती और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर पर नजर डालेंगे। अयोध्या विवाद मामले में कल यानी शनिवार को सुप्रीम कोर्ट फैसला सुनाएगा। बता दें कि अयोध्या मामले में संभावित फैसले के मद्देनजर केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों को सतर्क रहने की हिदायत दी है। गृह मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने नाम नहीं छापने की शर्त पर बताया कि सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक सामान्य सलाह दी गई है। अधिकारी ने बताया कि राज्यों को के सभी संवेदनशील स्थानों पर पर्याप्त सुरक्षाकर्मी तैनात रखने और यह सुनिश्चित करने के लिए कहा गया है कि देश में कहीं भी कोई अप्रिय घटना न हो। अधिकारी ने कहा कि मंत्रालय कानून व्यवस्था बनाए रखने में राज्य सरकार की सहायता के लिए उत्तर प्रदेश में अर्धसैनिक बलों की 40 कंपनियों को भी उतार चुका है। ऐसी आशंका है कि असामाजिक तत्वों जो है वो लोगों को धार्मिक भावना भड़का सकते हैं, इसलिए इस परिप्रेक्ष्य में उत्तर प्रदेश सरकार को राज्य के अत्यधिक संवेदनशील क्षेत्रों पर नजर रखने और विशिष्ट स्थानों पर पुलिस बल तैनात करने के निर्देश दिए गए हैं। फैसले से पहले भी राज्य में सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। एहतियातन स्कूल और कॉलेजों को भी बंद कर दिया गया है। खबर है, अयोध्या मामले में शनिवार को फैसला आ सकता है। संभावित फैसले के मद्देनजर सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। गृह मंत्रालय ने तमाम राज्यों को सतर्क रहने के निर्देश दिए हैं। उत्तर प्रदेश में स्कूल और कॉलेजों को सोमवार तक बंद कर दिया गया है। सबसे बड़ी खबर, अयोध्या पर संभावित फैसला सुप्रीम कोर्ट शनिवार को सुना सकता है। उत्तर प्रदेश में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। हर राज्य में सुरक्षा बढ़ाने की अपील की है। गृह मंत्रालय ने राज्य सरकार से मदद मांगी है। तो बड़ी खबर आ रही है अयोध्या को लेकर के। अयोध्या विवाद के इस मामले में फैसला शनिवार को आ सकता है। उत्तर प्रदेश में 40 कंपनियाँ अर्धसैनिक बलों की तैनात कर दी गई है। उत्तर प्रदेश में सुरक्षा बढ़ा दी गई है और साथ-साथ तमाम राज्यों को अलर्ट जारी कर दिया गया है। सतर्क रहने के आदेश निर्देश प्राप्त हुए हैं गृह मंत्रालय की तरफ से तमाम राज्यों को। उत्तर प्रदेश में सोमवार तक स्कूल कॉलेज बंद कर दिए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट शनिवार को फैसला सुनाएगा अयोध्या के इस मामले में। देश का सबसे पुराना मामला जिसका पटाक्षेप शनिवार को हो सकता है।
तो अयोध्या मामले को लेकर के सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इस फैसले का असर पूरे भारत पर देखा जाएगा, इसीलिए भारत के तमाम राज्यों में सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है। और आपको बता दें कि गृह मंत्रालय की तरफ से सतर्कता बढ़ाने का आदेश है। ऐसे क्षेत्र जिन्हें उन श्रेणी में रखा जाता है जो संवेदनशील हैं, ऐसे क्षेत्रों में सुरक्षा व्यवस्था बढ़ाने की बात कही जा रही है। ऐसे ऐसी जगहों पर अलर्ट जारी किया गया है। तो अयोध्या को लेकर के प्रशासन ने कमर कस ली है। उत्तर प्रदेश में अगले तीन दिनों तक स्कूल कॉलेज बंद रखे जाएँगे। ये आदेश उत्तर प्रदेश में 40 अर्धसैनिक बलों की कंपनियाँ तैनात कर दी गई हैं। तो अंजनी रांची से हमारे साथ सीधे जुड़ चुके हैं। अंजनी का रुख करेंगे। अंजनी, अयोध्या पर फैसला आना है, शनिवार का दिन बड़ा महत्वपूर्ण रहने वाला है और चूँकि चुनावी माहौल है, झारखंड में चुनाव है, तो इस लिहाज से झारखंड के लिए तो ये और भी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। फिलहाल झारखंड में अगर प्रशासनिक तैयारी की बात करें, चूँकि आप बाहर हैं, तो कैसा क्या नजारा क्या नजर आ रहा है, प्रशासनिक तैयारी कैसी है इसे लेकर के?
देखिए, कल जो है साढ़े दस बजे सुप्रीम कोर्ट में ये फैसला आएगा अयोध्या मसले पर।
हम्म। जी।
क्या फैसला आएगा ये कहना अभी बड़ा मुश्किल है।
हम्म।
और उत्तर प्रदेश में जो आपने बात की कि वहाँ 40 कंपनियों की जो प्रतिनियुक्ति की गई है, तो झारखंड में भी ऐसे गृह विभाग ने पूरे देश के सभी राज्यों को जो है एडवाइजरी जारी किया है, मतलब हाई अलर्ट पे रहने के लिए कहा गया है।
हम्म। हम्म।
ऐसे समय में झारखंड में विधानसभा के चुनाव होने हैं और चुनाव के मद्देनजर एक शांति व्यवस्था बहाल हो, जो सामाजिक ताना बाना है वो खराब नहीं हो, तो इसको लेकर जो प्रशासन है, पुलिस महकमा जो है अभी से ही मुस्तैद हो गया है।
जी। हम्म। हम्म।
तो ये हम फिराया लाल में हैं, तो फिराया लाल की तस्वीर आप देख सकते हैं।
जी।
तमाम जो डीएसपी हैं वो फिराया लाल में मौजूद हैं और गाड़ियों का जो काफिला है वो भी आप देख सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक मंथन चल रहा है, विचार विमर्श भी हो रहा है कि कल किस तरह से शहर की जो व्यवस्था है, शहर को कैसे शांति व्यवस्था बहाल हो, लोगों को जागरूक किया जाए, तो इन तमाम चीज़ों को लेकर जो है पुलिस प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे साथ डीएसपी साहब हैं। सर बताइए, ये कल का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण है, कैसे आप लोग सुरक्षा को लेकर क्या कर रहे हैं?
आ, हम लोग उसी के लिए प्लानिंग कर रहे हैं और तैयारी पूरी है, कोई दिक्कत नहीं, किसी को घबराने की ज़रूरत नहीं है। रांची पुलिस सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध है। जैसा कि हम लोग सबको पता है कि आचार संहिता लगी हुई है, पहले से धारा 144 लगा हुआ है, जगह जगह चेक पोस्ट हमारे पहले से बने हुए हैं, वो मल्टी मॉडल रोड में आ जाएँगे और पूरी पुलिस की व्यवस्था है, कोई घबराने की बात नहीं है, सब चीज़ ठीक रहेगा।
हम्म।
जैसे गृह विभाग ने भी सभी राज्यों को अलर्ट मोड में रहने के लिए कहा है, तो किस तरह से सुरक्षा व्यवस्था जो है किस किस इलाके में रख रहे हैं और किस तरह से लोगों को भी जागरूक करेंगे?
जगह जगह पीस कमेटी की बैठकें हो रही है और हर जगह पे एक डिटेल्ड मैजिस्ट्रेट और पुलिस बल का डिप्लॉयमेंट हो गया है पहले से। वो तय समय पे अपने अपना स्थान पे रहेंगे और पुलिस और जो जिला प्रशासन है वो मैजिस्ट्रेट सहित वो पूरी तरह से चौकस रहेंगे। कहीं कोई अप्रिय घटना होने की कोई संभावना नहीं लगती है। सभी संवेदनशील स्थानों पे, सभी संवेदनशील व्यक्तियों पे हमारी नज़र है।
सर, News11 के मार्फत जो है पूरे शहर से क्या अपील करते हैं?
हम अपील यही करते हैं कि यह अदालत का फैसला हम सबको स्वीकार होगा माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा। सभी लोग शांति बनाए रखें, आपसी सौहार्द बनाए रखें। रांची पुलिस हर समय उनके साथ है। कहीं कोई अफवाह पे ध्यान न दें। कोई अफवाह अगर कहीं से कोई फैल के आता है तो तुरंत नज़दीकी प्रशासन को, चाहे पुलिस को, चाहे आपके माध्यम से हम लोगों को सूचित करें। हम लोग निश्चित रूप से उस पर त्वरित कार्रवाई करेंगे।
तो देखिए, जिस तरह से बताया गया कि लोगों से अपील भी की जा रही है News11 के मार्फत से भी कि किसी भी तरह की जो अफवाह है उस पर ध्यान नहीं दें और जो सामाजिक ताना बाना है वो बेहतर हो, सामाजिक माहौल अच्छा हो, तो पुलिस प्रशासन की तरफ से लगातार जो है प्रयास हो रहे हैं।
जी। चलिए अंजनी, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो कुल मिलाकर के अयोध्या पर फैसला आने वाला है और सबसे जो जरूरी बात है वो अभी डीएसपी साहब ने ये बात बताई कि आपसी सौहार्द जो है वो सबसे जरूरी है। तो अफवाहों पर ध्यान बिल्कुल नहीं देना, एक कोर्ट का फैसला है, संवैधानिक फैसला है, हमें मंजूर करना चाहिए फैसला, सरमथ्या इसे रखना है और आपसी भाईचारे की जो मिसाल दी जाती है उसे बनाए रखना है।